तो देखो यार, यहाँ पर मैं एक और नया एपिसोड लेकर के आ गया हूं आप लोगों के सामने tricks and cheat codes का। WBJEE के यहाँ पर हम लोग क्वेश्चंस देख रहे हैं, previous year questions, previous year में आए हुए ऑफिशियल क्वेश्चंस हम लोग देख रहे हैं, उसके अंदर में हम लोग tukka tricks देख रहे हैं। तो अगर आप जेन्युइन tukka tricks सीखना चाहते हो तो आप सही चैनल के अंदर में आए हो। इस चैनल में मैं आपको सिखाता हूं WBJEE के जेन्युइन tukka tricks. पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है यार, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। WBJEE 2024 के लिए जितने भी एपिसोड्स बन रहे हैं ना, उनको अलग से प्लेलिस्ट के अंदर में डाल दिया गया है। आगे आने वाले एपिसोड्स को भी उस प्लेलिस्ट के अंदर में डाला जाएगा, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन को चेकआउट करो, आपको प्लेलिस्ट का जो है लिंक मिलेगा। मैं यार अंडर थाउजेंड रैंक होल्डर हूं WBJEE के अंदर में। मेरी जो रैंक आई थी वो आई थी WBJEE में 849, ठीक है, और tricks के बेसिस पर ये रैंक आई थी, वरना मेरी रैंक पीछे आती, तीन चार हजार पांच हजार रैंक आती। तो tricks से मैंने बूस्ट किया था अपने मार्क्स को, राइट। और JEE Main में भी मैंने tricks लगा के अपने नंबर बूस्ट किए थे, तो मेरे को एनआईटी त्रिची मिला था, ठीक है, अंडर पंद्रह हजार समथिंग मेरी रैंक आई थी JEE Main के अंदर में, ठीक है, 98.7 परसेंटाइल, 8 परसेंटाइल के आसपास बनेगा, 2017 की ये बात है। तो आप लोग को भी मैं यहाँ पर tricks, tricks and cheat code सिखा रहा हूँ, आप लोग सीख सकते हो। हमारे पास में एक्सक्लूसिव tricks कोर्स भी है, इस कोर्स में आप लोग को डेफिनेटली एनरोल करना चाहिए। काफी सारे स्टूडेंट्स क्या होता है ना, 30-40 नंबर में स्टक हो जाते हैं WBJEE के अंदर में, वहां उनको अगर 40-50 नंबर का बूस्ट मिल जाए, वो अगर 80-85 तक पहुंच जाए तो जादवपुर यूनिवर्सिटी मिल जाता है। ये जो बूस्ट है ये कोर्स से आपको देखने को मिलेगा। इस कोर्स को अगर आप देखते हो और चीजों को अप्लाई करते हो तो आपका ड्रास्टिकली स्कोर बढ़ जाएगा। 40 से 50 नंबर बढ़ने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। यहाँ पर कोर्स जो है वो स्ट्रक्चर्ड है, लॉजिकल साइंटिफिक tricks आपको सारे इसके अंदर में सिखाए जाएंगे। कम टाइम के अंदर में स्ट्रक्चर्ड ऑर्गेनाइज्ड कोर्स, माइंडसेट आपका डेवलप करेगा, रिस्क मैनेजमेंट आपको सिखाएगा, एग्जाम सिनेरियो में कैसे tricks लगाना है उस लेवल पे आपकी सोच जो है वो चली जाएगी। 10 एक्सक्लूसिव वीडियोस इसके अंदर में मिलेंगे, 5 प्लस आवर्स का कोर्स होगा, फ्री मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड करे जाएंगे, तो आपको मॉक टेस्ट वगैरह के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, आपको मॉक टेस्ट विद सोल्यूशंस दिए जाएंगे और जो पेपर वगैरह मॉक टेस्ट के होंगे वो काफी रेलेवेंट होंगे WBJEE से। इस कोर्स से आप अगर स्कोर इंप्रूवमेंट करते हो तो आपको जादवपुर यूनिवर्सिटी मिलने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। ये हमारे बाकी सारे कोर्सेज आप एनरोल कर सकते हो, सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। हमारे टीम को आप WhatsApp करो, ये नंबर दिया हुआ है हमारे पास में। WBJEE का कोर्स 1499 का है, कुछ दिनों में प्राइस बढ़ जाएगी, अभी आपको ट्रिपल नाइन के ऑफर में मिल रहा है, तो अभी आपको ट्रिपल नाइन में कोर्स में एनरोलमेंट हो जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके आप लोग चेकआउट करो। कोर्स की प्राइस बढ़ने से पहले इसके अंदर में आप लोग एनरोल करो, सीखो सारी चीजों को, अप्लाई करो। WBJEE के अंदर में आपको जो है झंडे गाड़ने हैं। अगर आप मेरे साथ बने रहोगे इस चैनल के थ्रू और इस कोर्स के थ्रू तो आपका काफी अच्छा रिजल्ट हो जाएगा WBJEE 2024 के अंदर, ठीक है। अब यार बात करते हैं हम लोग tricks के बारे में। तो यार आप थोड़ा tricks देखो, अगर आप पहली बार आए ना चैनल पे तो आपको समझ में आना चाहिए कि भाई tricks कैसे वर्क करते हैं। तो उसके लिए मैं कुछ आपको एग्जांपल्स लेकर के दिखा रहा हूं इस एपिसोड में। <clears throat> यहां पर जैसे दिया है PQR are angles of triangle PQR, then the value of this is. अब इसको एक्चुअल मेथड से अगर आप सॉल्व नहीं कर पा रहे हो तो जुगाड़ से आप सॉल्व कर सकते हो। कैसा जुगाड़ लगाएं, आप लेट कर लो, let let equilateral triangle, let equilateral triangle, इक्विलैटरल ट्रायंगल आप लेट कर लो। उससे क्या हुआ आपका, P equals to Q equals to R equals to 60 degree. समझ गए, हम अपने मन से लेट कर लिया ना। अब ट्रायंगल तो किसी भी तरीके का हो सकता है, हमने अज्यूम कर लिया इक्विलैटरल ट्रायंगल। पिछले एपिसोड में भी हमने अजम्पशन मेथड आपको दिखाया था ना, एपिसोड नंबर 889 में आपको अगर याद होगा तो, ठीक है, ये हमारा अजम्पशन मेथड से हुआ था, एन की वैल्यू हमने 2 ले ली थी। तो इसी तरीके से मैं अजम्पशन मेथड से यहां पर क्या कर रहा हूं, पी क्यू आर को 60 डिग्री ले ले रहा हूं। तो अब मेरा क्या हो गया, ये जो हमारा डिटर्मिनेंट है ये ऐसा बन जाएगा। कैसा बन जाएगा, <clears throat> minus one half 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 minus one half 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 minus one, इस तरीके से बन जाएगा। अब इसको आपको खाली सॉल्व करना है, कॉस 60 हाफ होता है, तो इसको सॉल्व करोगे आप खाली तो क्या होगा, minus one into this into this minus this into this, मतलब कि one minus one by four, one minus one by four, ठीक है, फिर minus half into this into this minus this into this, मतलब कि minus half minus one by four, minus half minus one by four, फिर प्लस हाफ इंटू, ठीक है, this into this minus this into this, तो one by four minus of minus plus one by two, one by four plus one by two, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहां पर इसको आपको सॉल्व करना पड़ेगा। देखो सॉल्व करके देखो आपके पास में क्या आता है क्या नहीं आता है, ठीक है। तो हमारे पास में खाली चेक कर लो, माइनस वन को रखा, this into this one minus one by four, one minus one by four, फिर इसको रखा माइनस साइन के साथ रखते हैं सेकंड वाला, तो माइनस हाफ को रखा this into this minus this into this, ठीक है, तो minus half minus one by four, फिर इसको रखा प्लस साइन के साथ में this into this one by four, फिर minus of minus plus half हो गया, ठीक है। अब चेक करो, <clears throat> इसको सॉल्व करो बेसिकली। तो हमारे पास में क्या है, हमारे पास में ये आ जाएगा, पहला जो टर्म है हमारे पास में वो कितना है, minus one into three by four, मतलब कि माइनस थ्री बाई फोर, पहला जो टर्म है वो आ जाएगा माइनस थ्री बाई फोर। दूसरा टर्म कितना आ जाएगा हमारे पास में, ये आ जाएगा हमारे पास में, इसको कर दो टू बाई फोर, तो ये आ जाएगा minus three by four, minus three by four into minus half, मतलब कि three by eight plus three by eight, ठीक है। फिर ये कितना आ जाएगा हमारे पास में, इसको कर दो टू, इसको कर दो फोर, तो three by four, three by four into one by two, मतलब कि थ्री बाई एट। तो ये आ गया इस तरीके से, यस और नो। तो अब हमारा क्या बन गया यहां पर, ये हमारे पास में क्या हो जाएगा, three by eight, three by eight, ये हमारे पास में हो जाएगा थ्री बाई फोर और minus three by four, net आ जाएगा जीरो, तो आंसर हो जाएगा हमारे पास में बी। तो ये हमारा क्वेश्चन जो है सॉल्व हो गया जुगाड़ से। क्या आपको बात समझ में आई? तो एक्चुअल अप्रोच नहीं भी आता है आपको तो भी आप क्या करें, एक वैल्यू लेट करके आपने क्वेश्चन को उड़ा दिया, इजीली उड़ा दिया। अब आ जाओ सेकंड क्वेश्चन, इसमें क्या है, आप डायरेक्शन देखो ना खाली, पहले आप सॉल्व करने क्यों जाते हो, आपको नहीं भी आता सॉल्व करना, आप समझो ये हमारे पास में क्या है, प्लस सिग्मा, मतलब कि यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, और ये क्या है, माइनस सिग्मा, मतलब यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है, समझ रहे हो। दो प्लेट इस तरीके से हमारे पास में लगा हुआ है, सेपरेट किया हुआ है किसी डिस्टेंस से। मैग्नीट्यूड ऑफ फील्ड बताना है बिटवीन द टू प्लेन्स, ठीक है। तो आप एक चीज सोचो, बीच में क्या होगा, पॉजिटिव के वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड होता है अवे और नेगेटिव के वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड होता है टुवर्ड्स, तो दोनों राइट डायरेक्शन में है, मतलब नेट भी राइट डायरेक्शन में होगा, मतलब नेट रिजल्टेंट क्या होगा, towards the negative charge plane होगा। तो अब इसकी वैल्यू भले ही अपने को नहीं पता, पॉजिटिव वाला एलिमिनेट हो गया, पॉजिटिव वाला एलिमिनेट हो गया और जीरो वाला भी एलिमिनेट हो गया, एक ही ऑप्शन बचा हमारा ऑप्शन बी, ठीक है, एक ही ऑप्शन बचा हमारा ऑप्शन बी। क्या आपको बात समझ में आया, क्या जुगाड़ लगाया हमने? काफी सारे बच्चे जिनको नहीं पता फॉर्मूला क्या है, एग्जैक्टली वैल्यू कितनी है, वो छोड़ देते क्वेश्चन। मैंने क्या है जुगाड़ देखा, मैंने सिर्फ डायरेक्शन देखा पहले, क्योंकि मेरे को पता था उसके बेस पे कुछ तो एलिमिनेशन वर्क करेगा। जीरो होगा नहीं, नेट इस तरफ है, नेगेटिव की तरफ है नेट, पॉजिटिव वाला होगा नहीं, तीन ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। तो यहां भी हमने क्या है अपने पूरे नंबर, अब वो डिपेंड करता है एक नंबर का क्वेश्चन है, दो नंबर का क्वेश्चन है। अगर एक नंबर का क्वेश्चन है तो एक नंबर बटोरे, ठीक है, दो नंबर का है तो हमने दो नंबर बटोरे रेस्पेक्टिवली, और नेगेटिव मार्किंग भी उस हिसाब से होती है। यहां भी अगर एक नंबर का है तो एक नंबर बटोरा, नहीं तो दो नंबर हमने बटोरा, ठीक है। तो आप अगर ऐसे जुगाड़ का यूज करते हो, थोड़ा बहुत कभी-कभी गलतियां हो सकती है, बट आप नेट स्कोर बहुत ज्यादा प्लस कर लोगे। और मैं एक ही पेपर के आपको कितने सारे क्वेश्चंस दिखा रहा हूं, आप समझ रहे हो। यहाँ पर एक दो क्वेश्चन में ट्रिक नहीं लगता, बहुत सारे क्वेश्चन में ट्रिक लगता है। आप बैक टू बैक एपिसोड देखो, आप बैक टू बैक जो एपिसोड्स देखो। आओ दो क्वेश्चन और आपको मैं दिखाता हूं इसी एपिसोड के अंदर में कैसे हम ऑप्शंस एलिमिनेट करके इंट्यूशन से तुक्का मार सकते हैं। इस क्वेश्चन को आप देखो, यहां पे ग्राफ में कोई भी ऐसा नंबर नहीं दिया है जिससे कि हम ये कह सके कि ये ट्वाइस होगा, ठीक है। ग्राफ से आपको पता है भाई ट्वाइस कहां से बोल सकते हैं, थ्री टाइम्स, हाफ टाइम्स क्यों नहीं, ठीक है। तो ग्राफ में कहीं भी कुछ भी वैल्यू नहीं दी हुई है, ना क्वेश्चन में कोई वैल्यू दी हुई है, तो ये टू टाइम्स तो बकवास दिया हुआ है, ठीक है। इक्वल भी नहीं लग रहा है, इक्वल की भी कोई संभावना नहीं लग रही है क्योंकि दोनों अलग-अलग टी वन और टी टू अलग-अलग दिख रहे हैं ग्राफ के अंदर में, तो ये दोनों ऑप्शन हमारे क्या हो गए, एलिमिनेट हो गए। तो अब आप ए और बी में से तुक्का लगा सकते हो, तो at least there is a 50% probability कि आप क्वेश्चन को सही करोगे। मार्किंग पैटर्न क्या होता है, plus one minus zero point two five का मार्किंग पैटर्न होता है, है ना। इस टाइप के मार्किंग पैटर्न में अगर आपने दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए, you should go for the guess. समझ रहे हो आप बात? क्योंकि मैं बताऊं, आपने अगर 30 क्वेश्चन ऐसे अटेम्प्ट किए, 30 में से आपने 15 सही किए, 15 गलत किए, क्योंकि आप दो दो ऑप्शन एलिमिनेट करके फिर बचे हुए में तुक्का मार रहे हो, तो 15 सही होने के 15 नंबर आएंगे और 15 गलत करने के आपके कितने होंगे, 15 इंटू पॉइंट टू फाइव, ठीक है, मतलब, आ, आपका फोर, फोर पॉइंट समथिंग होगा गलत, ठीक है। तो नेगेटिव में फोर पॉइंट समथिंग होगा, तो नेट आप देखो 11 नंबर के आसपास आपने बूस्ट किया, और 11 नंबर का बूस्ट बहुत होता है WBJEE के अंदर, आप समझ रहे हो, हजारों बच्चों को आप ओवरटेक कर लोगे। एक बार आपको एग्जांपल के तौर पे बस ये समझाया हूं कि 30 में 15 सही किया, 15 गलत किया, 15 आए, 15 नंबर पॉजिटिव, और 0.25 के हिसाब से आपका कटेगा, हर 4 क्वेश्चन गलत करने पे एक नंबर कटता है, तो 16 में 4 नंबर कटेगा और 15 में 4.25 आपका कटेगा टोटल, ठीक है, माइनस फोर पॉइंट टू फाइव होगा, तो टेन पॉइंट सेवन फाइव मार्क्स आपने बूस्ट लिया। तो आपको WBJEE में घबराना नहीं है, अटेम्प्ट मारने हैं, अटेम्प्ट आपको बढ़ा के रखने हैं। तो दो एलिमिनेट करके बचे हुए दो में से हमने तुक्का लगाया, इसका जो करेक्ट आंसर दिया हुआ है वो दिया हुआ है ऑप्शन बी, ठीक है। अब वो हमारे पास में क्या है, ग्राफ से आपको देखना पड़ेगा, स्लोप वगैरह से रेजिस्टेंस से कंपेयर करोगे, R equals to V by I, ठीक है, और हमारे पास में उसके हिसाब से फिर आप देखोगे टेम्परेचर वगैरह आप फिर कंपेयर करोगे, ठीक है, रेजिस्टेंस को कंपेयर आप टेम्परेचर रिलेट करके वो एक्चुअल सोल्यूशन हो गया फिर, ठीक है, उसमें मैं नहीं जा रहा हूं क्योंकि हम यहाँ पे अभी Tricks देख रहे हैं। अब आ जाओ इस क्वेश्चन को आप देखो, लास्ट क्वेश्चन को आप देखो, इसमें क्या है भैया, 80 मीटर हाई था, वहां से हमने थ्रो किया, हॉरिजॉन्टली थ्रो किया, 8 की स्पीड से थ्रो किया, अब वो ग्राउंड पे रीच किया, उसकी टाइम कुछ होगी और distance from the foot of the tower, मतलब ये डिस्टेंस होगा डी, टाइम होगा टी, ये स्पीड है हमारे पास में 8, ये हाइट है हमारे पास में 80 का, ठीक है, सारी कहानी अपने को पता चल गई। अब देखो अपने को पूछा है टाइम और डिस्टेंस कितना होगा। अब अगर आप एक्चुअल इसको सॉल्यूशन नहीं कर पा रहे हो मान लो, तो भी आप जुगाड़ तो लगा सकते हो ना, दो ऑप्शन आप एलिमिनेट कर सकते हो। कैसे बताऊं, देखो अगर टाइम 6 सेकंड हुआ, लेट से अगर टाइम 6 सेकंड हुआ तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कितना होगा, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है 8, तो 8 6 48, तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कितना होगा अगर time, if time is, if time is 6 second then D has to be 48 metre because 8 6 48। इसका मतलब ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया, समझ रहे हो। If time is 4 second, if time is 4 second, if time is 4 seconds then D has to be 8 4 32 metre, ठीक है, क्योंकि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी 8 है, 8 इंटू 4 will be 32, तो 32 वाला होगा, 16 वाला नहीं होगा, तो ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। तो इस लॉजिक से हमने दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए। देख रहे हो कितना खतरनाक हमारा दिमाग चल रहा है, इस लेवल का दिमाग आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। अब आप बी और सी में से तुक्का लगा लो, ठीक है, बी और सी में से आप तुक्का लगाओगे, करेक्ट आंसर इसका सी दिया हुआ है, but again at least you have a 50% possibility to get the answer correct. तो अगर आप ऑप्शन एलिमिनेट करके तुक्का लगा रहे हो, बहुत अच्छी बात है, आप करो इस चीज को, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मार्किंग पैटर्न इस चीज को सपोर्ट करता है, राइट। लॉजिक समझ में आया ना कि भैया टाइम अगर हम कैलकुलेट नहीं कर पा रहे बट ऑप्शंस में दो टाइम दिया हुआ है, उसके अकॉर्डिंग हम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस तो कैलकुलेट कर ही सकते हैं, ठीक है। तो कम नॉलेज पे भी आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो। WBJEE के अंदर में यहां पर हमने देखा यार, इसका जो करेक्ट आंसर दिया हुआ है बी, बी, बी और सी, ये हमारे पास में इस चार क्वेश्चन के करेक्ट आंसर हैं। एपिसोड नंबर 889 था ये, जितने भी एपिसोड्स बन रहे हैं सब प्लेलिस्ट के अंदर में डाला जा चुका है, आप लोग जाओ यार, डिस्क्रिप्शन के अंदर में लिंक आपको दिखेगा। और हमारे पास में एक्सक्लूसिव Tricks कोर्स में जरूर से आप लोग एनरोल करो, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मिस मत करना यार, क्योंकि ये जो कोर्स है ना, पिछले साल 500 के आसपास, अ, स्टूडेंट्स जो थे इस कोर्स से इंक्रीज किए थे अपने नंबर को, और WBJEE के टॉप कॉलेजेस में आज के डेट में वो बच्चे पढ़ रहे हैं। 2023 की कोर्स की मैं बात बता रहा हूं, और 2024 का जो कोर्स है उसमें एक्सपेक्टेड है यार दो ढाई हजार बच्चे जो है अपने कोर्स, अ, इस कोर्स से अपने मार्क्स को इंक्रीज करेंगे। तो आप समझ रहे हो इस कोर्स की कितनी वैल्यू है। जितने भी टॉप स्टूडेंट्स हैं, जो टॉप पांच दस हजार बच्चे हैं, सत्तर अस्सी हजार बच्चे देते हैं WBJEE का एग्जाम, जो टॉप पांच दस हजार बच्चे हैं उनके अंदर में भी कंपटीशन है, क्योंकि वो इस कोर्स के थ्रू अपने नंबर को बढ़ा रहे हैं।
ठीक है, तो आप लोग इसके अंदर में जरूर से एनरोल करो। हमारा चैनल wbjee के अंदर में टॉप रेटेड चैनल है जो tricks and cheat codes आपको सिखाता है, और लास्ट मोमेंट में काफी सारे हजारों बच्चे इस चैनल को जो है फॉलो करते हैं। चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब करके रखो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, कोर्स में भी आप लोग सब लोग एनरोल कर लो। चलो बाकी तो बस यही बात है।